अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ chef Arsalan Raza, welcome to my channel kitchen Vogue. तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगा बहुत ही चटपटे, टेस्टी, मसालेदार chicken tandoori tikka. बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा, खा के आपको मज़ा आ जाएगा। इसकी प्रिपरेशन की तरफ चलते हैं। देखिए, सबसे पहले इसके मसालों का पेस्ट तैयार करूँगा मैं। 3 टेबल स्पून दही, 1 table spoon ginger garlic paste, 1 lemon का juice, 1 tablespoon chilli powder, half tablespoon chaat masala powder, half teaspoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, क्वार्टर टी स्पून गरम masala powder, salt to taste, quarter teaspoon food colour. Mix कर लें इसको। 1 टीस्पून ऑयल। ये तैयार हो चुका। 2 लेग पीस लिए मैंने tikka कट, इसको साफ़ कर लें। देखें इसको, इसके बाद फिर कट लगा लें। कट थोड़े देखें गहरे गहरे लगाएं ताकि मसाला अंदर अच्छी तरीके से चला जाए। देखें कट लग चुके हैं। अब मैं इसमें मसाला लगाऊंगा। देखिए अब मैं इसको मसाला लगाऊंगा। अच्छे से मसाला लगाएं, बिल्कुल अच्छे से मसाज करके कि जो मसाला जो है इसका वो बोटियों के अंदर तक चला जाए। देखें ये मैरिनेट हो चुकी है। अब मैं इसको 20 मिनट के लिए फ्रिज में रखूँगा। देखिए ग्रिल पैन मैंने ले लिया है, इसको ऑयलिंग करेंगे। देखें ऑयलिंग हो चुकी है। अब मैं इस पर टिक्के रखूँगा। 20 मिनट तक मैं इसको एक साइड से पकाऊंगा। याद रखें कभी भी टिक्के ऐसे रख के नहीं छोड़िएगा, बीच बीच में इसमें ऑयलिंग करते रहिएगा ब्रश की मदद से। मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको रखा है, ज़्यादा तेज़ फ्लेम इसका नहीं करिएगा वरना नीचे से ये जल जाएंगे। देखिए मैं इसकी ऑयलिंग करूँगा दोबारा, इसको टर्न करें। देखिए थोड़ा सा मसाला मेरे पास बचा था, वो मैं इस साइड पर लगा दूँगा दोनों पे। अब मैं इनको टर्न कर दूँगा। इस साइड से भी मैं इसको 20 मिनट तक पकाऊंगा। देखिए 20 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसको पलट लूँगा। थोड़ी सी और ग्रेसिंग करूँगा इस पर।
अब बिल्कुल लो फ्लेम पे 20 मिनट के लिए मैं इसको ढक के रखूँगा। ये मैंने इसको ढक दिया और फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया। याद रखिएगा बिल्कुल लो फ्लेम पे रखिएगा वरना ये जल जाएंगे। देखिए ये तैयार हो चुके हैं, फ्लेम मैंने इसका ऑफ कर दिया। अब मैं अच्छी सी इसकी प्रेजेंटेशन करूँगा। देखिए मज़ेदार tandoori tikka तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त और स्पाइसी बना है, खा के आपको मज़ा आएगा। इस रेसिपी को ज़रूर अपने घर पर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी डिश आपको पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Facebook Instagram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे दिया है, वहाँ जाके फॉलो करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।